Hi everyone, welcome back to my channel. इस video में मैं आपको बताने वाली हूँ oily skin के मॉइस्चराइज़र्स के बारे में। काफ़ी बार oily skin को लेके कंफ्यूजन रहता है कि मॉइस्चराइज़र लगाना चाहिए या नहीं, या फिर लोगों को काफ़ी बार ऐसा लगता है कि oily skin के लिए क्या मॉइस्चराइज़र सही रहेंगे। तो इस video में मैं आपको ये सारे डाउट्स क्लियर करने वाली हूँ और साथ ही मैं आपको Budget to Luxury moisturizers के बारे में बताने वाली हूँ। तो आ, सबसे पहले तो मैं ये क्लियर करना चाहती हूँ कि अगर आपकी स्किन ऑयली है तब भी आपको मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत है। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आपकी स्किन ड्राई होगी, अगर आप एक oily skin का फेस वॉश इस्तेमाल कर रहे हैं जिससे एक्सेस ऑयल आपके चेहरे से रिमूव हो रहा है, या फिर आप कोई पिंपल की क्रीम जिसमें अडेपलिन है, बेंजोइल पेरोक्साइड है, ऐसा कुछ आप अपने चेहरे पे लगा रहे हैं, या फिर आप आइसोट्रेटिनॉइन जैसी टैबलेट खा रहे हैं जिससे आपके पिंपल्स कंट्रोल हों, या फिर आप सैलिसिलिक एसिड बेस्ड कुछ प्रोडक्ट्स इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये सब चीज़ें आपकी स्किन को ड्राई करेंगी और ऐसा करने की वजह से आपकी स्किन का नेचुरल बैरियर डिसरप्ट होगा। जब आपकी स्किन का नेचुरल बैरियर डिसरप्ट होगा तो ऐसे में बैक्टीरियल इन्फेक्शन और ज़्यादा हो सकता है। तो इसकी वजह से ये बहुत ज़रूरी है कि आप जब भी पिंपल का फेस वॉश इस्तेमाल करें या फिर पिंपल का प्रॉपर ट्रीटमेंट लें तो ऐसे में आप एक oily skin का मॉइस्चराइज़र भी इस्तेमाल करें। Moisturizer oily skin के हिसाब से होना चाहिए ताकि आपकी स्किन को बहुत स्टिकी ना करे और आपको साथ में मॉइस्चराइजेशन, हाइड्रेशन और नरिशमेंट के बेनिफिट्स भी मिल सकें। तो अब मैं आपको एक एक करके मॉइस्चराइज़र्स के बारे में बताती हूँ। तो अगर हम Budget to Luxe की बात करें तो इसमें बजट के लिए सबसे पहला जो मुझे पसंद है मॉइस्चराइज़र वो है एक्सेला। एक्सेला अराउंड 450 रुपीज़ का है और इसके अंदर Niacinamide और Zinc जैसे ingredients हैं जो हम में से काफ़ी लोग ऑलरेडी ये जानते होंगे कि ये pimples के लिए और oily skin के लिए बहुत अच्छे ingredients हैं। और ये मॉइस्चराइज़र लगाने से आपकी ऑयलीनेस कम होगी, ये sebumproduction को कंट्रोल करता है मॉइस्चराइज़र, और ये आपकी स्किन को mattifying look देगा, इंस्टेंट मैट इफेक्ट देगा। तो ये मॉइस्चराइज़र उस वजह से काफ़ी अच्छा है। तो आ, कितनी बार दिन में लगाना है वो डिपेंड करता है कि आ, आपकी स्किन में कितनी ड्राइनेस है, कितनी रिक्वायरमेंट है मॉइस्चराइज़र लगाने की। तो और ये सारे मॉइस्चराइज़र्स जो मैं आपको बताने वाली हूँ ये paraben-free हैं, non-comedogenic हैं, तो ये मॉइस्चराइज़र्स आप आ, आ, लगा सकते हैं अगर आपको स्किन में थोड़ी भी ड्राइनेस महसूस हो रही है। तो Budget to Luxe में मेरा अगला मॉइस्चराइज़र है बायोडर्मा का sebium hydra, और ये अराउंड 1100 रुपीज़ का है। और ये अगर आप देखें तो बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है और ये इसके अंदर एलेंटॉइन है जो बहुत ही अच्छी सूदिंग मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ हैं और इसके अंदर डैफ है और फ्लूइड एक्टिव पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है। तो जैसे जैसे हम लग्जरी ब्रांड्स की तरफ जाते हैं तो ये लग्जरी मॉइस्चराइज़र्स में सब में कुछ ना कुछ पेटेंटेड ऐसा होता है जो पूरी तरह से वो डिस्क्लोज़ नहीं करते कि एग्जैक्टली क्या है, लेकिन ये मॉइस्चराइज़र्स डेफिनेटली अपने टेक्सचर में, फील में ज़्यादा अच्छे हैं। तो लेकिन मेरा काम है आपको बताना कि क्या ये वैल्यू फॉर मनी है और आपको एक्स्ट्रा क्या मिल रहा है अगर आप उसमें कुछ ज़्यादा पे कर रहे हैं। तो बायोडर्मा का मॉइस्चराइज़र जो है वो बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है और बहुत सूदिंग है और इसके अंदर एलेंटॉइन है जो अच्छी मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ हैं और जो मैंने जैसा कहा कि डैफ है, तो डैफ जो इनकी पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है उसमें सीवीड एक्सट्रैक्ट्स हैं और जिसकी वजह से वो कहते हैं कि स्किन का बैरियर अच्छा रिपेयर होता है और आपके पोर्स क्लॉग नहीं होते। तो अगला मेरा फेवरेट मॉइस्चराइज़र रहेगा बायोडर्मा का sebium hydra. अब नेक्स्ट मॉइस्चराइज़र की बात करें Budget to Luxe में तो है डर्मोलॉजिका का मॉइस्चराइज़र, इसका नाम है एक्टिव मॉइस्ट और ये अराउंड साढ़े तीन हज़ार रुपये का है। और इसको अगर हम देखें तो ये और भी ज़्यादा लाइट वेट मॉइस्चराइज़र है और बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है। और इसके अंदर जो ingredients हैं वो ये लैक्टिक एसिड जो जिसकी वजह से बहुत अच्छा मॉइस्चराइजिंग है, कुछ अच्छे अमाइनो एसिड्स हैं इसके अंदर और बहुत अच्छी मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ हैं इसकी। और ये जितने भी मॉइस्चराइज़र्स मैं आपको बता रही हूँ ये सारे paraben-free हैं और ये बिल्कुल भी आपके पोर्स को क्लॉग नहीं करेंगे और ये अच्छे से आपकी स्किन को मॉइस्चराइज़ करेंगे। और अगर आप कुछ भी आ, आ, ऐसा लगा रहे हैं अपने चेहरे पर, सैलिसिलिक एसिड या अडापलीन, कोई भी रेटिनॉइड जो आपकी स्किन को ड्राई कर सकता है, तो ऐसे में आपको अगर मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत है ताकि आपकी स्किन का बैरियर रिपेयर रहे, तो ऐसे में ये सारे मॉइस्चराइज़र्स बहुत अच्छे रहेंगे। डर्मोलॉजिका के एक्टिव मॉइस्ट की ख़ास बात ये है कि ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है और बिल्कुल भी आपकी स्किन को ड्राई नहीं करेगा। इसके अलावा डर्मोलॉजिका के एक्टिव मॉइस्ट मॉइस्चराइज़र में कुकुम्बर एक्सट्रैक्ट्स हैं जो आपकी स्किन को इंस्टेंट कामिंग इफेक्ट देंगे। अब हम आते हैं Budget to Luxe में हमारे सबसे अच्छे लग्जरी मॉइस्चराइज़र में oily skin के लिए। ये है ला रोश पोसे का इफाक्लार मैट। ये मॉइस्चराइज़र इस समय मेरे पास अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैंने इसको पर्सनली ट्राई किया है।
ये बहुत ही लाइट वेट अच्छा मॉइस्चराइज़र है और इसके अंदर कुछ ऐसी पेटेंटेड चीज़ें हैं जैसे कि सीबोलाइस और सीबोलाइस ये क्लेम करते हैं कि Zinc के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा अच्छा है स्किन की sebumproduction को कंट्रोल करने में। तो जैसे कि बाकी सारे मॉइस्चराइज़र्स में Zinc है ऑयलीनेस को कंट्रोल करने के लिए, वैसे इफाक्लार मैट में सीबोलाइस है स्किन की ऑयलीनेस को कंट्रोल करने के लिए। और इफाक्लार मैट जो कि एक जो लारोश पोसे का है, जो कि एक फ्रेंच ब्रांड है, तो इफाक्लार मैट अराउंड फाइव थाउजेंड रुपीज़ का मॉइस्चराइज़र है। और काफ़ी बार लोग, आप में से काफ़ी लोग ये सोच रहे होंगे कि क्या फाइव थाउजेंड रुपीज़ एक मॉइस्चराइज़र पे खर्च करना समझदारी रहेगी। तो मॉइस्चराइज़र ये काफ़ी अच्छा है और काफ़ी बार तो मॉइस्चराइज़र की कॉस्ट इस वजह से होती है कि उसमें क्या टेक्नोलॉजी है, क्या ingredients हैं, लेकिन ऐसा भी होता है काफ़ी बार कि किसी प्रोडक्ट की कॉस्ट उसकी ब्रांड वैल्यू की वजह से भी हो सकती है। और इस मॉइस्चराइज़र में कुछ ऐसे ingredients हैं जो मैं अब आपको समझाने वाली हूँ कि जिसकी वजह से अगर आप ये मॉइस्चराइज़र ख़रीदते हैं तो आपकी काफ़ी और प्रोडक्ट्स की को ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि इफाक्लार मैट में सैलिसिलिक एसिड है और ये आपकी ऑयलीनेस को कंट्रोल करेगा, आपके कॉमेडोन प्रोडक्शन को कम करेगा और आपको अलग से सुबह मॉइस्चराइज़र लगाते समय कोई पिंपल की क्रीम लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा अगर आप ये मॉइस्चराइज़र ख़रीद रहे हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा mattifying look देगा और जो लोग मेकअप करते समय प्राइमर लगाते हैं चेहरे पे, उन्हें अलग से प्राइमर पे इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये प्राइमर की तरह काम करेगा मॉइस्चराइज़र। और इसके अलावा इसके अंदर विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, तो आपको विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट पे भी अलग से स्पेंड नहीं करना है। और इफाक्लार मैट मॉइस्चराइज़र में क्योंकि ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं कि ये सिर्फ आपकी स्किन की ऑयलीनेस को ही नहीं हटाएगा बल्कि आपके पोर के साइज़ को भी श्रिंक करेगा। तो आपको वो सारे एक्सपेंसिव पोर रिफाइनर्स जो आप ओपन पोर्स को क्लोज़ करने के लिए लगा रहे हैं अपनी स्किन पे, उन्हें भी ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सिर्फ मॉइस्चराइज़र ही नहीं बल्कि सैलिसिलिक एसिड बेस्ड एक पिंपल की क्रीम और पोर रिफाइनर और एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी का काम और प्राइमर का काम भी करेगा। इसके अलावा इसके अंदर ऐसे कुछ ingredients हैं जिसकी वजह से ये थोड़ा सा आपके डेड सेल्स को एक्सफोलिएट करता है और जिसकी वजह से वो डेड सेल्स एक्सफोलिएट होने की वजह से आपके कॉन्स्टेंटली पोर्स अनक्लॉग होंगे। ऑब्वियसली वो आपको पता नहीं चलेगा कि आपके डेड सेल्स एक्सफोलिएट हो रहे हैं, आपकी स्किन ड्राई या पील नहीं होगी, स्किन मॉइस्चराइज रहेगी, लेकिन पोर्स अनक्लॉग होते रहेंगे तो आपके नए वाइट हेड्स या ब्लैक हेड्स यानी कॉमेडोन्स नहीं बनेंगे। तो इफाक्लार मैट भी एक बहुत अच्छा मॉइस्चराइज़र है। तो आई होप मैं आपको अलग अलग तरह के मॉइस्चराइज़र्स उनके कॉस्ट के हिसाब से और उनकी प्रॉपर्टीज़ के हिसाब से uh, समझा पाई होंगी और uh, आप अपनी स्किन इश्यूज़ के हिसाब से uh, सही मॉइस्चराइज़र चूज़ कर पाएंगे। I hope आपको ये video इन्फॉर्मेटिव लगी। स्किन और हेयर से रिलेटेड और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।